गुड मॉर्निंग स्टूडेंट हम आपके भारत की खोज का चैप्टर नंबर थ्री सिंधु घाटी सभ्यता रीड कर रहे थे। आज हम टॉपिक पढ़ेंगे भगवत गीता के बारे में। भगवत गीता आप जानते हैं कि ये महाभारत का अंश है और अपने आप में संपूर्ण है। ये 700 श्लोकों का एक काव्य है। इसकी जो रचना है वो बौद्ध काल से हुई थी। इसमें विचार और दर्शन का हर संप्रदाय इसे हर श्रद्धा से देखता है। इसमें दर्शन और विचार का समन्वय है। तो यह किसी एक जाति के लिए नहीं बनी है, किसी एक ग्रुप के लिए नहीं बनी है, संपूर्ण पृथ्वी के निवासी लोगों के लिए बनी है। इसमें किसी को भी ज़्यादा महत्व नहीं दिया गया है, सभी लोगों को समान माना गया है इस गीता में। ये इसमें बताया गया है कि यह हर तरह के लोगों के लिए जो भी अपने जीवन में संकट देख रहा है, जीवन में निराश हो चुका है, उसे कहीं भी कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है, कोई राह दिखाई नहीं दे रही है, तो ये गीता है उस व्यक्ति को सही रास्ता दिखाने में काफ़ी मदद करती है हर तरह के संकट के लिए। इसमें काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं जो व्यक्ति को कर्म में, ज्ञान और भक्ति के क्षेत्र में आगे बढ़ने में यह सहायता करती है। इस जो ये गीता है इसके बारे में हर तरह के लोगों ने, जो जो महान लेखक थे उन्होंने भी गीता के बारे में अपने अपने विचार दिए हैं और इसको श्रेष्ठ माना है और इसको यही बताया है कि जहाँ पे युद्ध ज़रूरी है वहाँ पे करना होता ही है हमें हमें उस चीज़ से बचना नहीं चाहिए, क्योंकि जब युद्ध धर्म के रक्षा के लिए होता है तो हमें यह करना ज़रूरी होता है। इसमें यह भी बताया गया है कि जब श्री कृष्ण ने अर्जुन को उपदेश दिया था और अर्जुन ने युद्ध करने से मना कर दिया था, क्योंकि सामने उसके जो थे वो परिवार वाले रिश्तेदार थे और वो कह रहे थे कि मैं उनके विरुद्ध हथियार नहीं उठा सकता, लेकिन श्री कृष्ण ने उसको सही या गलत का ज्ञान दिया था कि तुम्हारे लिए आज क्या सही है। उसके बताया था कि मानव विकास के जो तीन मार्ग होते हैं, ज्ञान, कर्म और भक्ति, इनके बीच मेल बैठाओ, उसको काफ़ी अच्छे अच्छे उपदेश दिए थे। उन्होंने भक्ति को ज़्यादा श्रेष्ठ माना था। उन्होंने कहा था कि जो जीवन के कर्तव्य है उनके लिए कर निर्वाह के लिए कर्म का होना आवश्यक है। जो अकर्म करते हैं, जो कर्म बिल्कुल भी नहीं करते हैं, उसकी उन लोगों की निंदा की गई है और कहा गया है कि कर्म और जीवन को समय के उच्चतम आदर्शों के अनुसार ही होना चाहिए। युद्ध युग धर्म अर्थात विशेष युग के अपने आदर्शों को हमेशा ध्यान में रखना चाहिए। जो गीता का संदेश है वो सांप्रदायिक, किसी एक संप्रदाय या किसी जाति विशेष को ध्यान में रखकर नहीं किया गया, सबको संबोधित करता है। यह सार्वभौमिक है। इसकी रचना में ढाई हजार वर्षों में भारतवासी बार बार परिवर्तन, विकास और ह्रास की प्रक्रिया से गुजरे हैं। उन्हें एक के बाद एक तरह तरह के अनुभव हुए हैं।
और गीता एक के बाद एक विचार इसमें सामने आए, पर उन्हें हमेशा गीता में कोई ऐसी जीवंत चीज़ें मिली है जो विकसित होते विचारों से मेल खा रही हो। अब हम पढ़ेंगे प्राचीन भारत में जीवन और कर्म, कि प्राचीन भारत में जीवन और कर्म की जो विचारधाराएँ हैं उनकी स्थिति कैसी थी। बुद्ध के समय से पहले का वृत्तांत, जो पहले का किस्सा है, हम जातक, हमें जातक कथाओं में मिलता है। इन जातक कथाओं का वर्तमान रूप बुद्ध के समय का, समय बाद का है, कुछ समय बाद का है। जो जातक कथाएँ हैं उनमें जो भारत की दो प्रधान जातियाँ द्रविड़ और आर्य, इनका आपस में मेल हो रहा था। और कहा जा सकता है कि जातक पुरोहित या ब्राह्मण परंपरा तथा क्षत्रिय या शासक परंपरा के विरोध में लोक परंपरा का प्रतिनिधित्व करते हैं कि ये लोक परंपरा के मामले में बिल्कुल आगे संचालक की तरह कार्य करते थे। जो ग्राम सभाएं थी एक सीमा तक बिल्कुल आज़ाद थी और आमदनी का मुख्य जरिया लगान होता था। किसानों को अपने ज़मीन के हिस्से में लगान देना पड़ता था, वह राजा का होता था। अब कहते हैं कि यह कर उपज के छठे भाग के करीब होता था। राजनीतिक और आर्थिक ढांचा इन्हीं ग्राम समुदायों से बनाया जाता था, जिनमें दस दस और सौ सौ के समूह में बांट लिया जाता था। जातकों के वर्णन से एक खास तरह का विकास उभर कर सामने आता है कि जो विशेष दस्तकारी, जो अच्छे दस्तकारी से जुड़े लोगों की अलग-अलग बस्तियां, जो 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 अलग-अलग पेशा होता था, उनके अलग-अलग गांव या समूह बना, बस्तियां बना दी जाती थी। जैसे एक गांव सिर्फ बढ़इयों यानी जो लकड़ी का काम करते हैं उनका होता था, एक गांव लोहारों का यानी जो लोहे का काम करते हैं उनका होता था। तो पहले ऐसा हो जाता कथाओं में ऐसे होता था उस समय की बात में कि जो अलग-अलग पेशा होता था उनकी अलग-अलग बस्तियां ही बनाई जाती थी। ये जो है बस्तियां आमतौर पर शहर के पास ही बसी होती थी, क्योंकि उन्हें शहर में ही अपनी खर्च उत्पादन जो उत्पादन करते थे उनको खर्च करना होता था और उन्हें जो ज़रूरत का सामान था वो भी शहर में ही मिलता था। तो इसलिए शहर के पास ही ये जातियाँ बसी होती थी। जातकों में सौदागरों की समुद्री यात्राओं के हवाले भरे हुए हैं कि जो जातक है उनमें, जातक कथाओं में सौदागरों की जो समुद्री यात्रा है उससे भरे हुए हैं उनकी यात्राएं। जैसे सूखे रास्तों से रेगिस्तान को पार करके भड़ोच के पश्चिमी बंदरगाह और उत्तर में गांधार और मध्य एशिया तथा कारवां जाया करते। तो इसमें बताया गया है कि जब वो रेगिस्तान में जाया, रेगिस्तान से रास्ते से होकर जाया करते थे या फिर समुद्री यात्राओं के जो भी है सारा कुछ इसमें दिया गया है कि उनका जो रास्ता था, कारवां था, वो कैसे है, कौन कौन से रास्ते से होकर जाया करता था। जो भारत में लिखने की परंपरा है, प्रथा बहुत पुरानी है। पाषाण युग के मिट्टी के पुराने बर्तनों पर ब्राह्मी लिपि के अक्षर मिले हैं। मोहनजोदड़ो में मिले शिलालेखों को अब तक पूरी तरह पढ़ा नहीं जा सका है। यानी लिखने की जो परंपरा है वह काफ़ी पुरानी है, जो विकसित हो चुकी थी। इसमें देवनागरी और अन्य लिपि भी है। अशोक के कुछ लेख है जो ब्राह्मी लिपि में है काफ़ी, और खरोष्ठी लिपि का भी वर्णन इसमें किया गया है। ईसा पूर्व छठी या सातवीं शताब्दी में पाणिनि ने संस्कृत भाषा में।